Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम बनाएँगे Milk Cake. इसे हम कलाकंद भी कहते हैं। इस दिवाली इसे ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस होता है। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक कढ़ाई में डेढ़ litre दूध लेंगे। दूध जब उबलने लगे तो हम इसे चला देंगे। लगातार चलाते रहेंगे। इस प्रोसेस में करीब एक घंटे लगते हैं। जब दूध खौलने लगे तो फिर हम चला देंगे। फिर दूध ऊपर आने लगे तो हम उसे फिर से चलाते रहेंगे और नीचे से चलाएँगे ताकि नीचे से जले ना। किनारे किनारे से भी पौनी के हेल्प से चलाएँगे। बीच बीच में लगातार चलाते रहेंगे। हमारा दूध थोड़ा पक गया है। अब इसे थोड़ी देर खौलने देंगे। फ्लेम हमारी मीडियम टू लो रहेगी, ज़्यादा हाई नहीं करेंगे। और फिर जब दूध ऊपर आने लगे तो फिर से उसी तरह से चलाएँगे। कोने में जो दूध लगा है उसे हल्का सा छुड़ा लेंगे। अब हम एक लेमन लेंगे और उसके जूस निकाल लेंगे। अब हम इसे गैस पे शिफ्ट करेंगे। आप चाहें तो इंडक्शन पे भी बना सकते हैं। लगातार चलाते रहेंगे। अब हमारा दूध आधा जल चुका है। अब हमें इस समय लगातार चलाते रहना है, नहीं तो दूध नीचे से जलने लगेगा। अब हम इसमें Lemon juice डाल देंगे।
Lemon juice डाल के हम इसे अच्छे से चला देंगे। लगातार चलाते रहेंगे। दूध फटना शुरू हो गया है। फ्लेम को मीडियम टू लो ही रखेंगे। अब हम इसमें टू टेबलस्पून Desi ghee डालेंगे ताकि ये नीचे से ना चिपके। घी डालने से हमारे कलाकंद में कलर भी आएगा। लगातार चलाते रहेंगे। नीचे से लेके ऊपर तक लगातार चलाते रहेंगे। अब दूध पूरी तरह फट चुका है। इसमें दाने पड़ने लगे हैं और अब हम इसमें एक कप चीनी डालेंगे। एक ही कप डालेंगे, एक कप हम बाद में डालेंगे और इसे लगातार चलाएँगे और चीनी को गलाएँगे। चीनी मेल्ट होने लगी है। जब चीनी मेल्ट हो जाए फिर हम एक कप चीनी और डालेंगे और इसे लगातार चलाएँगे ताकि ये नीचे से जले ना। लगातार चलाते रहेंगे। अब देखिए कलर चेंज होने लगा है। अब ये नीचे से कढ़ाई से अलग होने लगा है। जब एकदम पूरी तरह से अलग हो जाए और ऐसा दिखने लगे तो हम फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये देखिए कितना दानेदार बना हुआ है। इसे अच्छे से चला देंगे। अब हमें ग्रीस्ड केक टिन या फिर किसी थाली में या टिफ़िन में आप इसे जमा सकते हो, उसमें घी लगा देंगे
केक टिन के नीचे एक टॉवेल रखेंगे।
और फिर इस मिक्सचर को केक टिन में डाल देंगे। डाल के ऐसे कर देंगे ताकि पूरे मिक्सचर अच्छी तरह से फिट हो जाए।
अब हम इसे ढक देंगे और नीचे हमने एक टॉवेल ली हुई है, उसके थ्रू ऊपर नीचे चारों तरफ़ से इसे ढक देंगे और फिर इसे छः से सात घंटे आप चाहें तो चौबीस घंटे के लिए रख सकते हैं। छः सात घंटे के बाद हम इसे खोलेंगे। अब बर्फ़ी जम चुकी है, इसे चाकू की मदद से किनारे से अलग कर लेंगे ताकि बर्फ़ी अच्छी तरह से निकल जाए। अब इसे दूसरे प्लेट में पलट देंगे और ऊपर से थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। ये देखिए, एकदम केक जैसा बना है। हमारा Milk Cake तैयार है। अब हम इसे कट कर देंगे। आप चाहें तो किसी भी तरह से कट कर सकते हैं। हमारा Milk Cake या kalakand बनकर तैयार है। ये एक Diwali sweets हैं और इसे आप दिवाली पे ज़रूर ट्राई करिएगा और हमें कमेंट करके कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और हमारे अगले वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thanks for watching.